ये है आठ महीने का चंदन का पौधा। तो इसके बाजू में होस लगाना ज़रूरी होता है, इसके लिए मैंने ये इस तूर को लगाया है। तो जब भी आप पौधा लगाते हो तो होस्ट लगाना ज़रूरी होता है। और यहाँ पर एक होस्ट है, ये है नीम का पौधा। तो ये मैंने नहीं लगाया है, ये लगाया है भगवान ने। अब ये भगवान कौन है? ये जो दुनिया चलाते हैं, इसी को बहुत सारे लोग भगवान बोलते हैं। तो ये अपने आप आया है। तो जब भी आप कुछ मेहनत करते हो तो कुदरत भगवान जो भी आप बोलो वो आपको हमेशा सहायता करती है। लेकिन आपको कुछ परेशानियाँ भी आती है तो उस वक्त आपको लगे रहना पड़ता है, तभी भगवान आपको साथ करता है, तब तक नहीं करते हैं। तो जाने दो, तो अलग बात है। हम चर्चा करेंगे आज कि चंदन के बाजू में जो होस्ट लगाते हैं उससे भी हम मुनाफा पैसा कमा सकते हैं। तो अभी देखो यहाँ पर जो छोटा सा आपको पौधा दिख रहा है, यह है करी पत्ते का पौधा। जो हम सब्जी बनाते हैं तो इसके पत्ते उसमें इस्तेमाल किए जाते हैं और इसमें बहुत सारे विटामिन्स होते हैं। तो ये सबको मालूम है। तो मैंने क्या किया है, यहाँ पर देखो ये चंदन है और इसके बाजू में जैसे मैंने बोला है नीम का पौधा होस्ट का काम करेगा। यहाँ पर भी एक नीम है। तो इन पौधों की भी हमें कटाई करनी पड़ती है, क्योंकि ये बढ़ेंगे तो चंदन नहीं बढ़ेगा, तो इनको भी छोटा ही रखना पड़ता है। लेकिन अब इसकी भी हमें छटाई करनी पड़ेगी। तो जब ये बड़ा होगा तो इसकी छटाई करने के बाद इसकी जो शाखाएँ मिलेगी, पत्ते मिलेगी, तो उसे हम बाज़ार में बेच सकते हैं, नहीं तो उसकी पाउडर भी बना सकते हैं। हाँ, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। पाउडर कैसे बनानी है इसकी तकनीक सीखनी पड़ेगी और पत्ते बेचने हैं तो बाज़ार ढूंढना पड़ेगा। मेहनत तो करनी ही पड़ेगी, बिना मेहनत तो कुछ मिलेगा ही नहीं। अगर बिना मेहनत मिल जाता तो दुनिया के बहुत सारे ज़्यादा लोग अमीर होते और बहुत ही कम लोग गरीब होते। अभी तो उल्टा है ना, बहुत कम लोग अमीर है और ज़्यादा लोग गरीब है, क्योंकि सब अमीर तो बनना चाहते हैं लेकिन मेहनत कोई नहीं करना चाहता। तो मेहनत के बिना तो कुछ होगा ही नहीं, ये सृष्टि का नियम है। तो बस आज यही कहना चाहता हूँ कि चंदन के बाजू में जो होस्ट है वो आप ये करी पत्ते का पौधा लगा सकते हो, इससे भी आपको पैसा मिलेगा, इसकी पाउडर बना सकते हो। अगर आप सौ पौधे लगाते हैं तो ये दोनों बाजू में एक एक बाजू में इसको लगाओ करी पत्ते को और दूसरे बाजू में जैसे नीम लगाओ, तो इससे तो हम छाटते रहेंगे। इसकी भी, इसका भी उपयोग है, इसकी औषधि बना सकते हैं खेती में स्प्रे करने के लिए। तो अपने अपने तरीके से हम इसकी औषधि बना सकते हैं, लेकिन करना पड़ेगा तभी हो जाएगा सब। तो बस वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए, क्योंकि सब लोग इतने बिजी है कि वो बिना काम के वीडियो तो पंद्रह मिनट देखेंगे, लेकिन काम वाले जो वीडियो है वो देखने के लिए उसके पास समय नहीं है। तो आपका समय ज़्यादा लेना नहीं चाहता हूँ। तो बस यही रुकते हैं, चंदन की खेती कीजिए, हमेशा अपने काम में व्यस्त रहिए, कुछ ना कुछ अलग कीजिए, तभी जाकर आपके जीवन में कुछ बदलाव आ सकता है।